Hello everyone, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे channel पर। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी दलिया की खीर। तो चलिए हम बनाते हैं इस खीर को। यहाँ पर मैंने देखिए छोटे दाने वाला दलिया लिया है, ये मार्केट का दलिया है। तो चलिए हम खीर बनाते हैं। तो यहाँ पर हम कढ़ाई रखेंगे, एक चम्मच इसमें हम घी डालेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है इस तरह से ही दलिया की खीर बनाइए। यह बच्चों बड़ों सभी को बहुत ही बेनिफिट होती है, हेल्दी होती है। घी जैसे ही मेल्ट हुआ तो यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट को घी में थोड़ी देर फ्राई करेंगे। ड्राई फ्रूट फ्राई हो चुके हैं तो इनको हम निकाल लेते हैं। ड्राई फ्रूट को हम ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, इनका कलर चेंज नहीं करेंगे। अब यहाँ पर मैंने किशमिश को भी थोड़ी, इनको भी हम फ्राई करेंगे। ड्राई फ्रूट को फ्राई करके खीर में डालिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इनको भी अब हम निकाल लेते हैं। अब हम बचा हुआ जो घी है इसमें हम दलिया डालकर दलिया को पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से इसको हमें भूनना है। दलिया जब भुन जाता है तो देखिए अभी इसका कलर थोड़ी येलो सा दिख रहा है। भुनने के बाद इसका कलर थोड़ी वाइट सा हो जाता है। इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगती है, बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए इसका कलर थोड़ी चेंज हो गया है, इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए अब हम यहाँ पर दूध डाल देते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधी कटोरी दलिया लिया है, तो इसमें हम आधा लीटर दूध डालेंगे, दो कप आधा लीटर दूध का इस्तेमाल कर किया है मैंने। बहुत ही अच्छा दलिया बनता है, परफेक्ट। यहाँ पर हम पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, दूध में ही हम दलिया को बहुत ही अच्छे से उबालेंगे। इसको हम लो टू मीडियम फ्लेम पर दलिया को बहुत ही अच्छे से उबालेंगे। मैंने यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल किया है। गुड़ से दलिया की खीर है वो बहुत ही टेस्टी लगती है। आप चाहो तो यहाँ पर चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन सर्दियों के मौसम में गुड़ डाल के ही दलिया बनाइए, बहुत ही हेल्दी होता है। तो गुड़ बहुत ही झट से मेल्ट हो गया है। यहाँ पर फ्लेवर के लिए मैंने इलायची पाउडर डाल दिया है। दलिया बहुत ही अच्छे से दाना दाना इसका खिलकर अच्छे से पक चुका है। अब हम यहाँ पर मलाई डाल रहे हैं, दूध की जो मलाई होती है उसी को डाल रहे हैं। आप चाहो तो यहाँ पर एक चम्मच घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दलिया हमारा बन चुका है। तो चलिए अब यहाँ पर हम फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट डाल देते हैं। इनको हम मिलाते हुए अब हम इसको एक बड़े से बर्तन में निकाल लेते हैं, क्योंकि हमारा दलिया बन चुका है।
अब इसको हम इस तरह से बर्तन में निकाल लेते हैं जिससे यह ठंडा हो जाएगा। तो मैंने इसको निकाल लिया है। अब यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट थोड़े ऊपर से भी डाल देती हूँ, जिससे यह देखने में भी अच्छा लगेगा, खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है दलिया। ड्राई फ्रूट ज़रूर डालिए। हमारा दलिया बनकर तैयार हो चुका है। दस मिनट में ही बहुत ही अच्छा दलिए की खीर बन चुकी है। देखिए, आप लोगों को मेरी यह रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें। Thank you.